हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और मेरी किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी हरे प्याज के दो अलग-अलग रेसिपीज़ दिखाने वाली हूँ। एक है मूंग दाल के साथ हरे प्याज के बहुत ही ज़बरदस्त मसालेदार सूखी सब्जी और दूसरी है बेसन वाली hare pyaz ki sabzi. दोनों के दोनों रेसिपी बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही टेस्टी है। सो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगी मूंग दाल के साथ हरे प्याज की सूखी सब्जी। बिल्कुल इजी रेसिपी है। इसके लिए कुछ इंतज़ाम पहले से करना है, वो है टमाटर, मिर्ची और लहसुन पहले से काट कर रख लीजिए, यानी कि एक टमाटर, एक लहसुन और स्वाद अनुसार हरी मिर्च। और प्याज की सब्जी बना रहे हैं तो प्याज लेने की ज़रूरत नहीं है। आधा कप मूंग दाल मैंने दो घंटे पहले से भिगो कर रखी थी। ये देखिए अभी बिल्कुल फूल कर तैयार हो चुकी है। तो दो घंटे पहले से आप भिगो कर रखिए या तो रात भर के लिए भी भिगो सकते हैं अगर आपके पास टाइम है तो। और अभी मैंने अच्छे से धो कर लिया है, धोकर पानी झड़ा कर लिया है। और ये है हमारे हरे प्याज। आधी बंडल मैंने हरे प्याज लिए हैं और अच्छे से धो लिया है काट कर। धोने के बाद एक टोकरी में रखा है ताकि पानी निकल जाए। अभी हम कढ़ाई में डाल देंगे थोड़ा सा तेल और तेल अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम डालेंगे तड़का। हाफ टी स्पून जीरे, हाफ टी स्पून सरसों, थोड़ी सी हींग एक चुटकी, और अगर आप चाहे तो कड़ी पत्ता या तो तेज पत्ता भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं अभी नहीं डाल रही हूँ। जीरे और सरसों अच्छे से चटक चुके हैं और उसके बाद हम डाल देंगे ये लहसुन। लहसुन डालने के बाद हमें बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए। पाँच से छः सेकंड के लिए ही हमें वेट करना है और उसके बाद हमें डाल देना है टमाटर। और हीट को भी अभी कम कर दीजिएगा। टमाटर डालने के बाद फिर से थोड़ा सा ज़्यादा कर सकते हैं। तो अभी मैं फिर से मीडियम कर रही हूँ। टमाटर डालने के बाद हमें नमक मसाले भी डालने हैं। तो अभी मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर आधा टीस्पून, धनिया पाउडर एक टीस्पून, आधा आधा करके दो बार डाल रही हूँ। और अभी मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर अच्छा सा कलर के लिए, और तीखापन के लिए मैं डाल रही हूँ हरी मिर्च। और अभी मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला आधा टीस्पून या तो उससे भी कम, और स्वाद अनुसार नमक। अच्छे से मिलाएंगे। टमाटर मसालों के साथ साथ हमें दाल भी डाल देनी है, मतलब कि मसाला और दाल बिल्कुल एक साथ अच्छे तरीके से पक जाएंगे सब कुछ। अच्छे से मिलाएंगे फिर से। और अभी हमें ढाक ढाक कर पकाना है, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये जले ना नीचे से। अच्छे से मिला देंगे। और मुझे लगता है और थोड़ा सा पानी लगेगा, तो और थोड़ा सा पानी मैं डाल रही हूँ। और अभी हम ढाक ढाक कर पकाएंगे, हीट को कम करके रखेंगे ताकि दाल अच्छे से पक जाए। बीच बीच में ढक्कन हटाकर चेक करते रहेंगे, चलाते रहेंगे ताकि नीचे से जले ना और एक जैसा कुक हो जाए। सो दोस्तों देखिए अभी लगभग छः सात मिनट हो चुके हैं। मसालों में से तेल भी अलग हो चुका है और दाल भी अच्छे से पक चुकी है।
मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ, देखिए अच्छे से गल चुकी है। तो इस स्टेज पर हम यहाँ पर जो हरे प्याज रखे हैं वो डाल देंगे। हरे प्याज डालकर अच्छे से मिलाएंगे, अच्छे से मिला देंगे। और अभी हीट को ज़्यादा करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हीट को कम करके ही रखेंगे, मीडियम से कम। अच्छे से मिलाकर हम अभी फिर से ढक ढक कर पकाएंगे। लगभग तीन से चार मिनट में हो जाएगा। फिर भी आपको कितना पकाना है, हरे प्याज जितना आ, मतलब थोड़ा सा कच्चा भी रहे तो भी चलता है, लेकिन फिर भी आपको जितना पकाना है उतना आप पका लीजिए। मैं तो अच्छे से ही पकाती हूँ, मैं कच्चा नहीं रखती हूँ, तो उस हिसाब से मैं भी पका लेती हूँ। लास्ट में डाल देंगे थोड़े से हरा धनिया, अच्छे से मिलाएंगे फिर से। और हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार है। अभी हम हीट को बंद कर देंगे और गर्मा-गर्म सब्जी को सर्व करेंगे। दोस्तों ये सब्जी दाल चावल के साथ खाने में बहुत ही मज़ा आता है, बहुत ही अच्छी लगती है। और आप चाहे तो रोटी चपाती के साथ भी सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी बनती है। सो, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें दोस्तों, और ट्राई की तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी। और दोस्तों अभी हम चलेंगे नेक्स्ट रेसिपी की तरफ, जो है बेसन वाली हरे प्याज की सब्जी। दोस्तों ये सब्जी बहुत ही खास है, बहुत ही टेस्टी है, मुझे और मेरी फैमिली को बहुत पसंद है, बहुत ही स्पेशली पसंद है। सो दोस्तों इसके लिए मैंने लिया है एक गड्डी हरे प्याज और अच्छे से धोकर थोड़ा सा पानी झड़ाकर एक कपड़े पर फैला दिया है ताकि एक्स्ट्रा जो पानी है वो सूख जाए। अभी देखिए सूखे सूखे हो चुके हैं। खास करके इस रेसिपी के लिए ज़्यादा पानी रहना नहीं चाहिए, इसीलिए मैंने ऐसा किया है, लेकिन नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा। धोकर तुरंत ही पानी चढ़ाकर ले लीजिए, कोई तकलीफ नहीं है। अभी चलिए हम कढ़ाई की ओर चलते हैं। कढ़ाई में डाल देंगे थोड़ा सा बेसन। तो एक गड्डी हरे प्याज के लिए मैं दो चम्मच बेसन का इस्तेमाल करूंगी। बेसन के साथ तेल या कुछ भी नहीं डालना है, बिल्कुल सूखी सूखी इस तरह से रोस्ट कर लेना है। हीट को बिल्कुल लो करके रखना है ताकि बेसन बिल्कुल भी जले ना। लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। यह तो तब तक भून लेना है जब तक कि अच्छे से खुशबू नहीं आ जाती भुनी भुनी सी। तो हमारा बेसन बिल्कुल तैयार हो चुका है। अभी हम इसको निकाल लेंगे। निकाल के हम साइड में रख देंगे, बाद में हम इसका इस्तेमाल करेंगे। तो कढ़ाई को थोड़ा सा पोंछ लेती हूँ मैं और अभी हम डाल देंगे तेल। रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं और क्वांटिटी भी अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे, उसके बाद हम डालेंगे तड़का। वन फोर टी स्पून जीरे डाल रही हूँ मैं, दो तीन सूखी लाल मिर्च, एक चुटकी हींग डालेंगे, और अभी हम अच्छे से फटने देंगे जीरे को। जीरे अच्छे से फट चुके हैं और कलर भी चेंज हो चुका है, अच्छे से खुशबू आने लगी है। तो अभी देखिए यहाँ पर मैंने क्या क्या रखा है। कुछ रखे हैं मैंने लहसुन बारीक काट कर और कुछ रखे हैं मैंने थोड़ा सा हल्का हल्का क्रश करके, क्योंकि हम लहसुनी हरे प्याज बना रहे हैं तो इसीलिए ये लहसुन की क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए। हल्का हल्का क्रश करके रखा है मैंने। तीन चार हरी मिर्ची रखी है बीच में से लंबा कट करके, और एक टमाटर लिया है बारीक काट कर। तो जो हमने क्रश करके रखा है वो हम अभी नहीं डालेंगे, वो बाद में डालेंगे तड़के के लिए। अभी हम डालेंगे बारीक कटे हुए लहसुन, और लहसुन डाल के बिल्कुल भी ज़्यादा देर तक वेट नहीं करना है, छः सात सेकंड के लिए वेट करना है। और उसके बाद हमें इसके अंदर डाल देना है टमाटर, ताकि लहसुन बिल्कुल भी जले ना। टमाटर डालकर अच्छे से मिला देंगे और उसके बाद हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, साथ साथ कुछ मसाले भी डालने हैं। तो वन फोर्थ टी स्पून मैं डाल रही हूँ यहाँ पर हल्दी पाउडर, अपने स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं तो अभी नहीं डाल रही हूँ। अच्छे से मिला लेंगे। टमाटर में से काफ़ी सारा पानी निकल आया है, आप देख सकते हैं। और अभी हम हरी मिर्ची भी डाल देंगे, अच्छे से मिलाएंगे। और अगर टमाटर जल्दी से गले ना तो आप चाहे तो थोड़ी देर के लिए ढक कर भी पका सकते हैं, ताकि टमाटर में से पानी निकल आए। और अभी हम डाल देंगे ये रोस्टेड बेसन। बेसन डालकर अच्छे से मिलाते हुए पकाएंगे। और देखिए बेसन डालने के बाद ये मिश्रण कितना गाढ़ा हो चुका है। तो अभी हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। पानी एक बार में ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा डालना है। जैसे जैसे गाढ़ा होता जाएगा वैसे वैसे और और थोड़ा-थोड़ा करके पानी हम डालते जाएंगे। और अभी हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा भुनी हुई मूंगफली का पाउडर। मूंगफली को सिंपली भून कर ठंडा करके मिक्सर में पाउडर बना लिया मैंने। उसमें से हम दो तीन चम्मच जो भी पसंद हो डाल देंगे। तीन चम्मच पाउडर डाला है मैंने, अच्छे से मिक्स करेंगे। और देखिए फिर से गाढ़ा हो चुका है, तो फिर से हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे, फिर मिक्स करेंगे। जब तक कि बेसन का पानी पीना ख़त्म नहीं हो जाता, मतलब पानी पीना बंद नहीं हो जाता, तब तक हमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाना है। एक बार में ज़्यादा नहीं डालना है ताकि पानी ज़्यादा ना हो जाए। तो थोड़ा-थोड़ा पानी हम डालेंगे और जब हम देखेंगे कि पानी और गाढ़ा नहीं हो रहा है, मतलब और सूख नहीं रहा है, तभी हम बंद करेंगे। तो जब बेसन का पानी पीना बंद हो जाएगा तब हम थोड़ी देर के लिए ढक कर पकाएंगे, जब तक कि इसमें से तेल अलग नहीं हो जाता। तो देखिए दोस्तों तेल अलग हो चुका है, मसाला, बेसन, टमाटर सब कुछ बढ़िया तरीके से भून चुके हैं। तो अभी हम इसके अंदर डाल देंगे हरे प्याज।
यह है हमारे हरे प्याज, तो ये हम डाल देंगे। हरे प्याज डालकर बढ़िया तरीके से मिला लेंगे। अभी हमें और थोड़ा सा पानी की ज़रूरत है, लेकिन उससे पहले हम थोड़ी देर के लिए ढक कर पका लेंगे ताकि क्वांटिटी थोड़ा सा कम हो जाए। तो हीट को बिल्कुल लो कर देंगे और देखिए दो तीन मिनट के बाद हरे प्याज थोड़े से नरम हो चुके हैं। तो अभी हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे। तो इस सब्जी की कंसिस्टेंसी हमें बिल्कुल नरम कंसिस्टेंसी रखनी है, मतलब कि पतली भी नहीं और गाढ़ी भी नहीं। इसलिए आपको जितना चाहिए उतना सा आप पानी डाल दीजिए, एक बार में ज़्यादा नहीं डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डाल दीजिए। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं कि किस तरह से मैं कंसिस्टेंसी रख रही हूँ। अभी ढक ढक कर पाँच छः मिनट के लिए पका लेंगे और उतनी देर में हमारा जो हरे प्याज है वो बिल्कुल बढ़िया तरीके से पक जाएगा। तो देखिए दोस्तों, हमारी सब्जी लगभग तैयार हो चुकी है। हरे प्याज अच्छे से गल चुके हैं और मैंने स्वाद चेक किया है और थोड़ा सा नमक चाहिए तो और थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ मैं। और अभी लास्ट में हमें थोड़ा सा तड़का डालना है, जो हमने लहसुन रखा था ना क्रश करके, उसका हमें तड़का लगाना है। तो अभी मैं इस कढ़ाई को साइड में रखती हूँ और एक फ्राई पैन ले लेती हूँ तड़का लगाने के लिए। फ्राई पैन में डाल देती हूँ थोड़ा सा तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे बढ़िया से। ये तड़का अगर लास्ट में आप लगाएंगे ना, सब्जी का स्वाद दस गुना बढ़ जाएगा, बहुत ही टेस्टी हो जाएगा। तो तड़के के लिए मैं डाल रही हूँ आधा टीस्पून जीरे, एक चुटकी हींग हम फिर से डालेंगे बिल्कुल ताज़ी खुशबू के लिए। और सूखी लाल मिर्ची डाल सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो, लेकिन मैं अभी नहीं डाल रही हूँ। मैं अभी डाल रही हूँ ये लहसुन जो हमने क्रश करके रखे थे। लहसुन को अच्छे से पकाना है बिल्कुल अंदर तक, लेकिन लहसुन जलना बिल्कुल नहीं चाहिए, इसीलिए हीट को बिल्कुल लो कर देंगे। बिल्कुल लो करके हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। थोड़ी देर मतलब एक से डेढ़ मिनट में हो जाएगा। सो दो तीन निकाल कर रखती हूँ मैं ऊपर से गार्निश करने के लिए। और देखिए दोस्तों, लहसुन बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुके हैं। अभी कलर के लिए मैं थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर डाल रही हूँ ताकि तड़के का कलर अच्छा दिखे। और अभी हम इस सब्जी के ऊपर ये तड़का डाल देंगे। तो दोस्तों, हमारी सब्जी का स्वाद दस गुना बढ़ चुका है। तो अच्छे से मिला लेंगे। हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार हो चुकी है दोस्तों। आप चाहे तो थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं अभी नहीं डाल रही हूँ। सब्जी तैयार है, हीट बंद कर देंगे और गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। और ऊपर से मैंने थोड़ा सा गार्निशिंग कर दिया है लहसुन के साथ।
सो दोस्तों, ये सब्जी रोटी, चपाती, पराठा या तो चावल किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, बहुत ही यामी है। ज़रूर रेसिपी ट्राई करें दोस्तों, और ट्राई की तो कमेंट करके बताना मत भूलिएगा कि आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए यहाँ तक ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.